केंद्रीय विद्यालय संगठन KVS PRT के रिजल्ट का सभी अभ्यर्थियों को अभी तक इंतज़ार है। यहाँ पर काफ़ी कुछ समय बीत चुका है, कई माह की बात करें तो ढाई महीने से ज़्यादा वक्त हो चुका है ऐसे में, लेकिन अभी तक रिजल्ट जो है वो जारी नहीं किया गया है। यहाँ पर एक सीधा संबंध, डायरेक्ट रिलेशन तो हम आपका नहीं दे सकते, लेकिन एक इनडायरेक्ट रिलेशन जो है वो ज़रूर देखने को मिल रहा है जब BED VS BTC का जो एक मामला, जो एक फैसला लंबित है आपका माननीय सुप्रीम कोर्ट में, उससे। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, आपके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में केवीएस का जो नोटिफिकेशन दिया गया था आपके फॉर्म भरते समय, तो उसमें पीआरटी में ये बात मेंशन की हुई थी कि जो भी फैसला होगा माननीय सुप्रीम कोर्ट का, अकॉर्डिंगली जो है केवीएस काम करेगा। यहाँ पर ये आपका जो रिज़ल्ट है वो 21 मई से पहले हम क्यों यहाँ पर बता रहे हैं, उसका यहाँ पर कारण है क्योंकि और कोई रीज़न यहाँ पर KVS PRT के रिज़ल्ट का जो है वो देखने को मिल नहीं रहा है। केवल एक ही कारण उसका अगर हम सही तरीके से बात करें तो आपका है BED VS BTC का जो फैसला है अभी तक आना बाकी है। यहाँ पर आप कैलेंडर देख पा रहे होंगे, ये कैलेंडर है आपका 2023 का सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, और इसमें आप डेट देखेंगे तो मई आपका 21 मई को छोड़िए, 22 से देखिए पूरा शेडेड है आपका, 22 मई से लेकर के पूरा ये मई का महीना। उसके बाद जून की बात की जाए, 1 जून, 2 जून, 3 जून, 30 जून, ये समर वैकेशन वाला समय चलता है ऐसे में, मतलब जो भी है आप ये समझिए कि इसमें तो काम कुछ होने वाला है नहीं। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं पूरा का पूरा आपका जो है ये मई, मतलब आधा मई और पूरा का पूरा जून जो है वो यहाँ पर जाने वाला है। तो पूरी संभावना ऐसे में ये बन रही है कि आपका जो समय सीमा दिया हुआ है, जो मैंने बताया यहाँ पर, जैसा कि 21 मई 2023, उसके पहले जो है आपका KVS PRT का रिजल्ट आ जाए। और एक चीज़ मैं और बता दूं, जैसा कि मैंने बोला इनडायरेक्ट रिलेशन है, तो रिजल्ट आपका पहले भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं कि इसी पर डिपेंडेंसी हो, लेकिन कारण अगर मैं बात करूं एकमात्र, तो वो कारण यही जो है वो देखने को मिल रहा है कि 21 मई तक आपका जो है वो रिजल्ट आ सकता है। बाकी यहाँ पर एक जैसा कि एक प्रेयर की गई थी कि रिज़ल्ट जो है वो यहाँ पर भी आप डेट देख पा रहे होंगे, ये 21 तारीख वाली डेट दी हुई है कि 21 मई 2023 से पहले जो फाइनल जजमेंट है वो दिया जाए। लेकिन यहाँ पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसे क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि हम ऑटोनॉमस बॉडी हैं और ऐसे में किसी प्रकार की प्रेयर जो है वो परमिटेड नहीं है, जो हमारा हमारे हिसाब से जो काम करने का तरीका है वो हम करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सभी को इंतज़ार है कहीं ना कहीं जब हम माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात करते हैं, उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर चीज़ें जो एक तथ्य है, जो एक फैक्ट है, उसके आधार पर, एक डेटा के आधार पर आपको चीज़ें जो है वो समझ में आई होंगी। कहीं ना कहीं जैसा कि हर वीडियो में मैं बोलता हूं कि आप अपना सेल्फ असेसमेंट, आप अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएशन, अपना सेल्फ, अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएट करते रहिए इंटरव्यू के लिए। बाकी यहाँ पर कमेंट सेक्शन को ज़रूर चेक करिएगा। Mahesh academy Android application की लिंक है जहाँ से आपको काफ़ी सारे टेस्ट सीरीज़ और जो इंटरव्यू की तैयारी है वहाँ पर भी हो रही है, तो उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। मिलते हैं एक और वीडियो में।